नमस्कार, आप देख रहे हैं the policy times, मैं हूं आपके साथ साजिद। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी मैं जंतर मंतर में खड़ा हूं। यहां जो कि आप देख सकते हैं पीछे की साइड ये Jashn-e-Samvidhan हो रहा है। लोग आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आइए हम बात करते हैं कुछ लोगों से, कुछ महिलाओं से कि आखिर इनका मेन मकसद क्या है यहाँ आने का। आप देख रहे हैं कि Jashn-e-Samvidhan प्रतिरोध और संघर्ष का उत्सव यहाँ मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकारों के 70 साल के शुभ अवसर पे हमारे साथ है NAPM के राष्ट्रीय कन्वेनर Aashish Ranjan जी। सर, आपका यहाँ क्या मकसद है यहाँ आना?
जैसा कि आप पढ़े हैं अभी Jashn-e-Samvidhan, हमें लगता है कि संविधान के मूल्यों की रक्षा करना और जो फ्रीडम फाइटर्स हमारे हुए, उन्होंने जो हमारे देश के बारे में सपना देखा था और संविधान में जो न्याय, समता, बराबरी की बात है, बंधुत्व की बात है, उस पर एक करारा प्रहार खासकर पिछले 4 सालों में हुआ है। तो हम उन मूल्यों को लेकर जनता के बीच में जाना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि हम कैसा देश बनाना चाहते हैं। और क्योंकि वो देश अभी तक नहीं बन पाया है और उल्टे उस पर हमला हो रहा है उन मूल्यों पर, हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं।
सरकार संविधान का क्यों उल्लंघन कर रहा है? दलित होने के कारण, बाबा भीमराव अंबेडकर दलित थे, उन्होंने संविधान लिखा है, इस कारण या कोई और कारण है?
देखिए, थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा। जो आज की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, 1925 में RSS बना, ये बेसिकली अंग्रेजों के साथ थे। इन्होंने आजादी में कोई भी भूमिका नहीं निभाई और ये टू नेशन थ्योरी के समर्थक थे। इन्होंने अंग्रेजों के साथ मिलकर हमेशा से ही, आजादी के पहले से ही देश के खिलाफ काम किया है और इनका नेशनलिज्म एक्चुअली एंटी नेशनलिज्म है। आपको मालूम होगा कि सावरकर खुद माफीनामा लिखे थे 4 बार कि हमें जेल से छोड़ो, और उसके बाद अंग्रेजों के दिए हुए पैसे पर वो जीवित रहे, उन्होंने काम किया। तो अगर थोड़े से इतिहास को देखेंगे तो हम जानेंगे कि ये किस तरह का देश चाहते हैं। इसीलिए इन्होंने आजादी के सबसे बड़े सिंबल हमारा तिरंगा का भी सम्मान नहीं किया, खुलेआम नहीं किया। उन्होंने कहा कि हम भगवा लाएंगे। तो अगर इस परिप्रेक्ष्य को देखें तो आज तक ये चाहते हैं एक भाषा, एक धर्म, और वो हमारी पूरी संरचना हमारे पूरे देश के खिलाफ है।
कुछ दिन पहले दिल्ली में संविधान को जलाया गया था, संविधान के कुछ पन्नों को, इस पे क्या कहना है आपका?
देखिए, ये संविधान को चलाना इसलिए है, ये सिंबॉलिक है, लेकिन इनकी मूल आत्मा है कि ये संविधान के खिलाफ रहे हमेशा से। और बाबा साहब अंबेडकर के चेयरमैनशिप में, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैनशिप में जो संविधान लिखा गया, वो जला के ये यही साबित कर रहे हैं कि कितने घोर दलित विरोधी है। उनकी जो अर्थनीति है वो सिर्फ पूंजीपतियों को और धनी करने में लगी हुई है। जल, जंगल, जमीन का जो सवाल है, जहां भी आदिवासी हैं वहां आदिवासियों को भगाने के लिए कॉरपोरेट के साथ मिलकर ये माओवाद का एक आप देख रहे हैं अर्बन नक्सल का एक षड्यंत्र खड़ा कर रही है, जबकि इनका निशाना भोले भाले आदिवासी है, उनकी खनिज को लूटना है इनका निशाना है। तो आर्थिक नीति को देखें, इनके सामाजिक नीति को देखें, जो भी नीति को देखें, हमें लगता है कि संविधान के खिलाफ ही है।
2019 में बदलाव होगा?
2019 में निश्चित बदलाव होगा और हमें उम्मीद है कि जनता इनके छल कपट को समझेगी। इनके सारे वादे, काले धन वापस लाने का वादा हुआ या ये वादा हुआ कि हम जिन्होंने चोरी की है, भ्रष्टाचार किया है, उनको जेल भेजेंगे, सब जनता देख चुकी है। महंगाई का क्या हाल है ये सब जनता देख रही है। तो उम्मीद करते हैं कि इस बार वो झांसा नहीं दे पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।